nilam कमरे में सर में हाथ रखकर बैठी होती है और Parvati उसी समय कमरे में जाती है तो nilam को देखकर उसे बुरा लगता है। उन्हें लगता है कि शायद इनके पैर में दर्द हो रहा है या इनके सर में दर्द हो रहा है, तो Parvati उनका सेवा करने लगती है। पहले उनके पैर को दबाने लगती है तो nilam वहाँ पे उसे झिड़क देती है और कहती है तुम क्या कर रही हो और मुझे सब कुछ पता है कि तुम मुझे यहाँ मस्का लगाने के लिए आई हो और ये सब मेरे साथ नहीं चलेगा, तुम यहाँ से जाओ। और वहाँ पे Parvati को डांट के भगा देती है। Parvati कमरे से बाहर जाती है, उसे बहुत बुरा लगता है और कहती है माँ ने मुझे जो सिखाया है उससे कोई काम नहीं हो रहा है और मैं इन्हें मना भी नहीं पा रही हूँ। अब मुझे लगता है अपनी मासी से बात करके पूछना पड़ेगा कि मुझे इनके साथ क्या करना चाहिए। इधर रोहन ऋषि को फ़ोन करता है और रोहन बताता है ऋषि को कि वो वीडियो नहीं भेज पाया क्योंकि उसका जो फ़ोन है वो गलती से टूट गया है। तो ऋषि उसे कहता है कि वो परेशान ना हो और वो बाद में उसे फिर से वीडियो भेज देना। अब ऋषि को भी लगता है कि वो लक्ष्मी टीचर को नहीं देख पाया, उसे एक बार लक्ष्मी टीचर को देखना था।